Sapne aur hakikat mein farak. दोस्तों, दुनिया में दो तरीके के लोग होते हैं। पहले जो सिर्फ बड़े-बड़े सपने देखते हैं और दूसरे वो जो सपने देखते भी हैं और उन्हें पूरा भी करते हैं। और इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनके सपने कितने बड़े हैं या कितने छोटे हैं। दोस्तों, क्या आप भी हर दिन या हर हफ्ते एक टू डू लिस्ट बनाते हैं? मतलब उस दिन या उस हफ्ते में आपको क्या-क्या करना है उसकी एक सूची तैयार करते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो ऑथर की राय में आप भी उन्हीं लोगों में से हैं जो सिर्फ सपने देखना पसंद करते हैं और सारे गैर जरूरी कामों में अपना शरीर और दिमाग खर्च कर देते हैं, ये जाने बिना कि आपके सपनों को सच करने का सही प्रोसेस क्या है। क्या लगता है आपको दोस्तों, Bill Gates, Warren Buffett, Steve Jobs जैसे बड़े-बड़े एंटरप्रेन्योर्स और जीनियस टू डू लिस्ट बनाकर उस मकाम तक पहुंचे हैं? नहीं, फैक्ट तो यह है कि इन लोगों ने ना तो कभी अपने लिए कोई टू डू लिस्ट बनाई है और ना ही कभी बनाएंगे। क्यों? क्योंकि दोस्तों, टू डू लिस्ट के अंदर बहुत सारी छुपी हुई प्रॉब्लम्स होती हैं जो ज्यादातर लोग नहीं देख पाते। जैसे सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये होती है कि उस लिस्ट में जितने भी काम मेंशन होते हैं वो हर एक काम आपका कितना कितना समय ले सकते हैं, इस बात का कोई जिक्र नहीं होता। जबकि ज्यादातर ऐसा देखा गया है कि लोग जो अपने लिए रोज के टू डू लिस्ट बनाते हैं वो हर दिन बहुत कम समय में ही लिस्ट के सारे काम खत्म कर लेते हैं, क्योंकि ज्यादातर काम कुछ मिनट्स या कुछ घंटों में ही हो जाने वाले होते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो बहुत अच्छी बात है अगर सारे काम वक्त से पहले खत्म हो जा रहे हैं तो। क्यों दोस्तों, ऐसा ही सोच रहे हैं ना आप? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सक्सेस छोटे-मोटे कामों को वक्त से पहले खत्म कर लेने से नहीं मिलती, बल्कि थोड़ी देर से ही सही पर सारे जरूरी कामों को खत्म करने से मिलती है। ज्यादातर काम जो आप अपनी टू डू लिस्ट में मेंशन करते हैं वो वैसे ही काम होते हैं जो आपको पता है कि आप कर सकते हैं, बहुत आसानी से कर सकते हैं और बहुत कम समय में कर सकते हैं। और एक बार जब उस लिस्ट के सारे काम खत्म हो जाते हैं तो आप आराम से मौज मस्ती करने निकल जाते हैं या फिर आराम फरमाते हैं, क्योंकि दोस्तों, मुश्किल कामों से भागना एक बेसिक ह्यूमन नेचर है। हम मुश्किल काम तब तक नहीं करते हैं जब तक वो बिल्कुल अर्जेंट ना बन जाएं। ठीक इसी तरह अपने आसान कामों वाली टू डू लिस्ट में एक काम खत्म करने के बाद हम सीधा उस काम पर नहीं जाते जिसमें सबसे ज्यादा वक्त लगने के चांसेस होते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है वो काम थोड़ा मुश्किल होगा।
दोस्तों, दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जब आप अपने लिए रोज़ाना की टू डू लिस्ट बनाना शुरू कर देते हैं तो आप अनजाने में खुद को एक डब्बे के अंदर बंद कर देते हैं और अपने काम के लिए एक लिमिट सेट कर देते हैं कि आज मैं सिर्फ इतना ही काम करूँगा या करूँगी। अब अगर वो काम बहुत आसान हुए तो आप उन्हें फटाफट खत्म करके अपने बाकी के वर्किंग आवर्स इधर उधर टाइम पास में बर्बाद कर देंगे। और अगर आपके लिस्ट के सारे काम बहुत मुश्किल और टाइम टेकिंग हुए तो आप हर समय इस स्ट्रेस में रहेंगे कि किसी भी तरह आपको वो सारे काम आज के आज ही खत्म करने हैं, नहीं तो कल की टू डू लिस्ट में काम बढ़ जाएगा। पर दोस्तों, क्या फायदा है ऐसे स्ट्रेस का जो आपको इत्मीनान से एक काम ना करने दे? और क्या फायदा वक्त से पहले ही सारे काम खत्म कर लेने का, जब सारे जरूरी काम अभी भी बचे हुए हैं। दोस्तों, ऑथर के हिसाब से काम करने का सही तरीका ये होना चाहिए कि आप सबसे मुश्किल कामों से सबसे पहले डील कीजिए और उसके लिए कोई टाइम लिमिट मत सेट कीजिए कि आपको ये काम आज के आज ही खत्म करना है, क्योंकि ऐसा करने से गलतियां होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं और आपकी एफिशिएंसी कम हो जाती है। सक्सेस पाने के लिए आपका मेन एम ये होना चाहिए कि जब तक आप किसी एक मुश्किल काम को पूरी तरह से खत्म नहीं कर देते, आप तब तक किसी दूसरे काम पर शिफ्ट नहीं करेंगे। और जहां तक रही आसान कामों की बात, तो वो आप किसी दूसरे से भी करवा सकते हैं या फिर उसे करने के लिए अपने फ्री टाइम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दोस्तों, जब आप किसी मुश्किल काम को ये सोचकर टाल देते हैं कि आप उसे बाद में करेंगे या फिर सबसे आखिर में करेंगे, तो आप ये रियलाइज नहीं करते कि जाने अनजाने अपने सबसे मुश्किल काम के लिए आप सबसे कम वक्त अलॉट कर देते हैं और फिर वही काम बाद में आपको स्ट्रेस देने लगता है। दोस्तों, अब आपके दिमाग में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि क्या सक्सेसफुल लोग कभी कोई टू डू लिस्ट बनाते ही नहीं हैं, और अगर नहीं बनाते हैं तो इतने बड़े एम्पायर को लंबे समय तक रेगुलेट कैसे कर पाते हैं? दरअसल दोस्तों, ऐसा नहीं है कि बड़े और सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स अपने लिए कोई टू डू लिस्ट नहीं बनाते। फर्क बस इतना है कि वो टू डू लिस्ट बनाते हैं अपने फ्री टाइम के लिए, क्योंकि वो अपने हर एक मिनट को सही ढंग से यूटिलाइज करना चाहते हैं। तो जितने भी उनकी टू डू लिस्ट वाले आसान से काम होते हैं, या तो वो काम वो किसी और को दे देते हैं या फिर अपने फ्री टाइम में चलते फिरते खुद ही कर लेते हैं। कुल मिलाकर ऑथर हमें ये समझाना चाहते हैं कि टू डू लिस्ट में जनरली हम ऐसे कामों को मेंशन करते हैं जो इतने छोटे और कम जरूरी होते हैं कि शायद अगर आप उन्हें नोट ना भी करें तो उन्हें करना भूल जाएंगे। इसीलिए इन कामों को करना तो जरूरी होता है, पर ये काम कभी आपकी प्रायोरिटी नहीं हो सकते कि आप उसे ही करने में अपना पूरा दिन खर्च कर दें।
दोस्तों, अगले चैप्टर में हम जानेंगे कि क्यों हम अपने ज़रूरी कामों को काम पर छोड़ देते हैं और कैसे हम ऐसा करने से बच सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ।